साला ये दुख का खत्म नहीं होता बे।
Hello everyone, welcome to today's video. And आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे bitcoin का चार्ट। हमने देखा है मार्केट एक डाउन ट्रेंड में गया एंड उसके बाद से क्या क्या चल रहा है, क्या आज एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं। एंड आपको पता है कल थर्टीन जुलाई है, तो कल एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट होने वाली है। क्या वो अनाउंसमेंट है, क्या हम उससे एक्सपेक्ट करके चल सकते हैं एंड किस तरीके से आपको अपने ट्रेड्स को आज हैंडल करना है, वो सब हम इस वीडियो में देखेंगे। चलो चलते हैं मार्केट की साइड एंड देखते हैं क्या चल रहा है। तो ये है bitcoin का फोर आवर का चार्ट एंड काफ़ी लोग कमेंट करने वाले हैं कि मैंने कौन सी टी शर्ट पहनी है। So it is an N B A jersey. मेरे पास एक प्रेस्ड टी शर्ट नहीं थी, कपड़े प्रेस होने गए हुए हैं, तो डोंट माइंड। bitcoin की साइड देखते हैं तो bitcoin has officially gone down in a down trend again. Four hours के टाइम फ्रेम पे था, फिर ये नीचे चला गया एंड अभी डेली के टाइम फ्रेम पे भी ऑलमोस्ट इसने अपना ट्रेंड ब्रेक कर दिया है। तो हमारी जो छोटी सी खुशहाली थी वो ख़त्म हो गई है। अगर आपको कल की वीडियो याद होगी तो हमने आपको बोला था कि एस एन पी फाइव हंड्रेड यहाँ पे रेडनेस में खुल सकता है and that is what we saw कि S N P five hundred यहाँ पे रेडनेस में खुला and we have now gone flat on S N P five hundred के एम एज। तो यहाँ पे हमें एक्सपेक्ट करके चलना चाहिए कि एक डाउन ट्रेंड यहाँ पे कंटिन्यू रहेगा। ये चीज़ हमें देखी जा सकती है already from the futures of indexes, मतलब जो उनके फ्यूचर्स हैं जो लोगों ने ऑलरेडी प्रेडिक्ट करके रखा हुआ है कि हम यहाँ पे नेगेटिव खुलेंगे, काफ़ी लोगों ने शॉर्ट ले रखा है। तो यहाँ पे हम फिर से एक्सपेक्ट करके चलेंगे कि S and P five hundred नीचे ही रहेगा। ऐसा क्यों हो रहा है, राइट? क्योंकि थर्टीन जुलाई आने वाला है एंड अगर आपको कल की वीडियो याद होगी तो हमने यहाँ पे बात किया था कि थर्टीन जुलाई को क्या होगा, inflation data will be announced and last month ये एट पॉइंट सिक्स परसेंट था and the projection is eight point eight percent this month. इससे ज़्यादा आता है तो दिक्कत होगी, इसका जितना आता है तो हम शायद ज़्यादा मूवमेंट नहीं देखेंगे एंड इससे कम आता है तो मार्केट माइट गो अप। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, कल छः बजे के आसपास आएगा। नाउ लेट्स सी कि मार्केट में क्या चल रहा है। तो कल आपको वीडियो के एंड में हमने दिया था एक बी एन बी का शॉर्ट जो आप चाहो तो ले सकते हो। That is the only trade हमने जो दिया था, तो टू थर्टी से दिया था एंड अभी टू ट्वेंटी थ्री डॉलर्स पे चल रहे हैं हम। तो हमने कितना प्रॉफिट बनाया होगा जिसने भी ये शॉर्ट लिया होगा, तो रफली थ्री परसेंट का ही डाउन टर्न है, तो फाइव एक्स भी आपने करा होगा तो फिफ्टीन परसेंट प्रॉफिट वॉज इन। अभी मार्केट में क्या चल रहा है, सबसे पहले हम देखेंगे इथीरियम को। Ethereum is at its support now. Support zone इसका है वन ज़ीरो सिक्स सेवन से लेके वन ज़ीरो फोर टू तक एंड सपोर्ट जोन्स पे हम जनरली बाय करते हैं, लेकिन फिलहाल हमें लग रहा है कि मार्केट और नीचे जाएगा तो I will try to wait it out. यहाँ से हो सकता है हम छोटा सा बाउंस ले इथीरियम में, बट यहाँ पे रेजिस्टेंस काफ़ी क्लोज है, then we'll go down again. तो इथीरियम अगर सपोर्ट जोन ब्रेक करता है तो I will be looking for a short again on Ethereum इस एरिया पे, क्योंकि जब भी ये इन्फ्लेशन डेटा वगैरह अनाउंस होता है तो मेजर डंप आता है। कल भी हमने ये डिस्कस किया हुआ था। इसके बाद bitcoin पे वापस चलते हैं। bitcoin की साइड से हमें क्या देखने को मिल रहा है, फोर आवर में मैंने आपको बोला था कि हम डाउन ट्रेंड में हैं एंड जब तक डाउन ट्रेंड में रहेंगे तो हम लॉन्ग्स नहीं लेंगे। फोर आवर का डाउन ट्रेंड अभी भी मेंटेन्ड है and again I will not be taking any longs on this. Short की बात करें तो अभी शॉर्ट लेना भी मेरे को लग रहा है थोड़ा रिस्की हो सकता है। ऑन bitcoin आपके, आप बी एन बी पे अभी भी ले सकते हो। बी एन बी के टू ट्वेंटी थ्री पे I think B N B के पास अभी ट्वेंटी थ्री डॉलर्स और गिरने का चांस है। तो बी एन बी पे you can still take it, but bitcoin पे नहीं रह लेंगे हम, क्योंकि वहाँ पे वहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड इतना नहीं रहेगा मेरे लिए। तो I will not be taking it, क्योंकि bitcoin के पास ये वाली ट्रेंड लाइन है, जिस ट्रेंड लाइन पे उसने दो तीन बार सपोर्ट ऑलमोस्ट ले लिया है। तो आई थिंक यहाँ से छोटा सा बाउंस पॉसिबल है, तो don't take that short on bitcoin right now. उसके बाद bitcoin के पास नेक्स्ट मेजर सपोर्ट है हमारे पास एटीन थाउजेंड एटीन हंड्रेड डॉलर्स पे, एंड उसके बाद है सेवनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड डॉलर्स पे। तो इन एरियाज़ को हम फिलहाल ऑब्जर्व करेंगे। बी एन बी का शॉर्ट कंटिन्यू रहेगा एटलीस्ट टू हंड्रेड एटीन डॉलर्स तक, एंड इथीरियम पे हम एक शॉर्ट अपॉर्चुनिटी का वेट करेंगे जब ये अपना सपोर्ट ब्रेक करता है। So that was the video guys. कैसी लगी आज की वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Also shameless plug for my course. My course अब फाइनल एक घंटे के बाद मैं इसका प्राइस चेंज कर दूंगा, एंड इससे कम प्राइस में अब कभी नहीं मिलेगा, क्योंकि the course has been now finally updated and इसमें हमने फ्यूचर्स का इंट्रो भी डाल दिया है एंड टोटल 54 लेक्चर्स इसमें ऐड हो गए हैं अब, एंड सारी चीज़ें प्लस लेक्चर्स एंड यहाँ पे हमने क्विज असाइनमेंट्स ये सब भी डाल दिए हैं। तो सब कुछ है, बिल्कुल एकदम जैम पैक कोर्स हो गया है। तो उसका प्राइस अब बढ़ाना ही पड़ेगा हमें। Also it is one of the best selling course on Udemy and eight four point two की रेटिंग है, that is very high rating for a course. And we have also addressed all the one star ratings. जितने भी वन स्टार रेटिंग वाले लोग थे उन्होंने जो जो कमेंट किए थे हमने सारे फैक्टर इन करे और हमने पूरा कोर्स मॉडिफाई करके रीलॉन्च कर दिया है। तो अगर आप चाहें तो जाके बाई कर सकते हैं। It will get you started on T A, on crypto and future, आराम से आराम से आप जाके सीख सकते हो। So thank you for watching, that was the video, bye bye.
Yeah, uh, yeah, no बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट मौके सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बहरा निकोटीन नशीला पदार्थ जैसे।